Integration three over x into x का क्यूब माइनस वन, इसका हमने integration फाइंड करना है। पहले हम इसके फैक्टर बनाएंगे, ये क्योंकि एक क्यूब फार्मूला बना हुआ है, a cube minus b cube वाला। अगर इसे हम हाँ ए माइनस बी क्यूब अगर बाहर भी ले लें तो a minus b a square plus का a b plus b square, ये वाला फार्मूला बन रहा है इस यहाँ पे। तो हमने इसके फैक्टर इस तरह बनाने हैं, इस क्यूब फार्मूले को ओपन करके इसके फैक्टर बना लिए हैं। अब हम partial fraction अप्लाई करते हैं। तो partial fraction इस तरह अप्लाई करेंगे, हमने इस फैक्टर को देखना होता है कि फैक्टर में अगर x की पावर वन है, सिंपल है, तो हम उस पर एक कोफिशिएंट लिखेंगे। अगर ये जिस तरह एक्स स्क्वायर है तो एक एक्स ऊपर उसके साथ लिखेंगे और कम्बिनेशन की फॉर्म में लिखेंगे, कंबाइन टू कोफिशिएंट को उसके साथ लिखेंगे, मतलब उसके अंडर में। ए ओवर, जिस तरह मैंने x का, x भी एक फैक्टर है, a over x plus b over x minus one plus c x plus d over x square plus x plus one, ये इक्वेशन वन है। अब multiply both sides by LCM, LCM को मल्टीप्लाई करने से एलसीएम मल्टीप्लाई इस साइड पे इस थ्री के साथ भी होगा, ए के साथ, बी के साथ, सी एक्स प्लस डी के साथ भी मल्टीप्लाई होगा। इसके साथ जब मल्टीप्लाई होगा तो ये सारा कैंसिल हो जाएगा, तो थ्री आएगा, और ए के साथ जब मल्टीप्लाई होगा तो सिर्फ ए कैंसिल हो जाएगा, बाकी x minus one x square plus x plus one आएगा, और इधर b x minus one cancel हो जाएगा, बाकी बी एक्स के साथ x square plus x plus one आएगा, और सी के साथ सी एक्स प्लस डी के साथ जब मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर वाला cancel, c x plus d के साथ x into x minus one, ये इसे हमने इक्वेशन टू का नाम दिया। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड करते हैं, एक्स के एक्स तो ज़ीरो है, एक्स के साथ कोई माइनस वन तो नहीं लगा हुआ, एक्स इक्वल टू ज़ीरो। पहले x equal to zero put करेंगे, इसका मतलब है कि जहाँ हमने एक्स की वैल्यू फाइंड इक्वेशन वन से करनी होती है और पुट इक्वेशन टू में करनी होती है। जो भी एक्स की वैल्यू हम फाइंड करेंगे यहाँ से इक्वेशन टू में पुट करेंगे तो हमें वहाँ से कोफिशिएंट की वैल्यू फाइंड होगी। जहाँ भी सिंपल एक्स लगा होगा जिसके साथ भी, इसके साथ भी है, सी एक्स प्लस डी के साथ बी एक्स बी के साथ भी है, तो ये दोनों कोफिशिएंट तो ज़ीरो हो गए, क्योंकि जब हम यहाँ ज़ीरो पुट करेंगे तो ये वाली सारी वैल्यू ज़ीरो हो जाएंगी। तो बाकी ए कोफिशिएंट एंड उसके फैक्टर हैं उसमें हम पुट करते हैं एक्स की वैल्यू ज़ीरो, जहाँ एक्स है वहाँ ज़ीरो ज़ीरो पुट कर देते हैं, तो एक माइनस का वन एंड प्लस का वन बचा, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होके माइनस का ए बना दिया, ए के साथ मल्टीप्लाई होंगे। तो इधर थ्री है, three a is equal to minus three. अब दूसरी मरतबा हम ए इससे एक्स माइनस वन से वैल्यू फाइंड करते हैं तो एक्स का x equal to positive one आएगा। हमने वैल्यू फाइंड इक्वेशन वन से करनी है एक्स की और पुट इक्वेशन टू में करनी है। तो एक्स माइनस वन जिस भी कोफिशिएंट के साथ लगा होगा, जिसका भी फैक्टर होगा, उसे ज़ीरो बना देगा। ये देखें एक्स माइनस वन यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी बी एक्स के साथ नहीं है, बी के साथ नहीं है, तो बी की वैल्यू आप फाइंड होगी। बोथ साइड पे अप्लाई करना होता है, एक्स की वैल्यू पुट करनी होती है। इधर लेफ्ट हैंड साइड पे तो कोई एक्स है नहीं, इसलिए इसे थ्री ही रहने देते हैं। यहाँ पे x b x into x square plus x plus one, x x की जगह पे one one square plus one plus one, three three b आया। अब थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड भी हो जाएगा, b is equal to one from equation two. Equation two को हम दोबारा, क्योंकि हमें यहाँ से ए एंड बी की वैल्यू तो फाइंड हुई है, सी एंड डी की वैल्यू हमने फाइंड करनी है, तो इक्वेशन टू को दोबारा उनके फैक्टर्स के साथ उनके कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई कराएंगे ताकि हमें सी एंड डी की वैल्यू फाइंड हो सके, ताकि हम उनके कोफिशिएंट को कंपेयर कर सकें और वहाँ से वैल्यू फाइंड कर सकें। मल्टीप्लाई करने से ये देखें, ये क्यूब के फॉर्म में आ गए हैं और स्क्वायर की फॉर्म में आ रहे हैं कोफिशिएंट। क्यूब वाले कोफिशिएंट क्या हैं, a plus b, a plus b and square वाले क्या हैं, बी माइनस का सी प्लस का डी। इस तरह मैं आगे कंपेयर किए हुए हैं मैंने ये फैक्टर एक्स, ये एक्स क्यूब वाले हैं और ये एक्स स्क्वायर वाले हैं, तो एक्स क्यूब वाले a plus b plus c, a की वैल्यू हमने फाइंड की है माइनस थ्री, बी की वैल्यू वन। अब ए एंड बी की तो वैल्यू है, सी की वैल्यू आ जाएगी ए एंड बी की वैल्यू पुट करने से, minus three plus one plus c, यहाँ से माइनस टू बचा था, माइनस टू इधर आके पॉजिटिव का हो गया, c is equal to positive two, b minus c plus d equal to zero, b की वैल्यू आ गई वन, सी की वैल्यू आ गई टू। अब यहाँ बी एंड सी की वैल्यू पुट की तो डी की वैल्यू आ जाएगी one minus two plus d. अब माइनस का वन है तो इधर आके पॉजिटिव का वन हो जाएगा, d is equal to plus का one. Putting values in equation one, a b and c, जहाँ पे हमने शुरू में partial fraction अप्लाई किया था तो वहाँ पे हमने एक इक्वेशन बनाई थी, उसे हमने इक्वेशन वन का नाम दिया था, उसमें हम ये वाली सारी वैल्यू पुट करेंगे। इसमें इस इक्वेशन वन में हमने ए बी एंड सी की वैल्यू, ये देखें ए की वैल्यू क्या हमने फाइंड की थी, ए की वैल्यू हमने फाइंड की थी माइनस का थ्री, बी की वैल्यू है प्लस का वन, सी की वैल्यू क्या थी, सी की वैल्यू है प्लस का टू, डी की वैल्यू है प्लस का वन, तो हमने यहाँ पे पुट कर दी है ए की वैल्यू माइनस थ्री, बी की पॉजिटिव वन, सी की positive two, positive one, D की वैल्यू। अब ये जो कांस्टेंट होता है इसे हम शुरू में ले आएंगे, कांस्टेंट को शुरू में ले आए, बाकी minus three one over x और ये सब पे फिर integration भी अप्लाई करना है तो वन ओवर एक्स, यहाँ पे टू एक्स प्लस वन। अब ये नीचे फंक्शन है और ऊपर फंक्शन का डेरिवेटिव भी बन रहा है। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है? टू एक्स, और एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है? वन। तो टू एक्स प्लस वन ऊपर है। अब ये सारे नीचे फंक्शन है, ऊपर फंक्शन के डेरिवेटिव, तो हम जब नीचे फंक्शन हो और ऊपर फंक्शन का डेरिवेटिव तो हम उसे इस तरह लिख सकते हैं natural log f of x. Minus three constant है तो minus three natural log x, मतलब नीचे वाला फंक्शन लिखना होता है, plus natural log x minus one plus natural log x square plus x plus one plus constant.